अस्सलाम वालेकुम। Good to have you at Urdu audio books. हाजिर खिदमत है ik lafz mohabbat ka, Nadia Khan का तहरीर करदा novel, एपिसोड नंबर थ्री। बारिश के बाद होने वाली हब्स की वजह से फ़ज़ा में घुटन का राज था। बस की खुली खिड़कियों से भी हवा का एक कतरा अंदर ना झांकता था। मुसाफिरों की हालत गैर हो रही थी। बस स्टॉप पे रुकी तो नए और पुराने मुसाफिरों में धक्कम पेल शुरू हो गई। सभी को अपनी मंजिल पर पहुंचने की जल्दी थी। वो भी खासी मुश्किल से अपनी जगह बनाती बस से निकली थी। सफ़ेद मलमल के कढ़ाई वाले बड़े से दुपट्टे को सलीक़े से चादर की तरह लपेटे उसने अपने वजूद को अच्छी तरह ढांप रखा था। कंधे पर एक दरमियाने साइज़ का सस्ता सा शोल्डर बैग लटका हुआ था, जबकि एक फ़ाइल हाथ में थी। तेज़ तेज़ कदम उठाती वो सड़क क्रॉस करके अपने मोहल्ले में दाखिल हो गई, लेकिन जैसे ही चौराहे पर पहुंची एकदम ठिठक कर रह गई। स्याह कुर्ते और सफ़ेद शलवार में मलबूस धुएं के मरगूले उड़ाते उसने एक शान से उसकी तरफ देखा था। वो हर रोज़ उसी वक्त घर पहुंचती थी। यूनिवर्सिटी से सीधी वो एक प्राइवेट ट्यूशन सेंटर चली जाती थी और फिर वहाँ से वापसी पर घर आते आते उसे पाँच बज जाते थे। मोहल्ले की उस सिगरेट और पान की दुकान पे अक्सर ही मर्दों का जम्मे गफ़ीर दिखाई देता था, जिस पर तवज्जो दिए बगैर वो चुपचाप तेज़ी से निकल जाती थी। लेकिन इस बदमाश को कल पहली बार उसने उस दुकान पर खड़े देखा था। वो जिन बेहया नज़रों से उसे देख रहा था उसकी रूह तक कांप गई थी। उसके अंदाज में बेखौफी थी, जैसे अभी उसका रास्ता रोक लेगा। लेकिन सत शुक्र, शायद बहुत से लोगों की मौजूदगी ने उसे अपने इरादे से बाज रखा था, या फिर वो बस एक नज़रबाज सा ही शख्स था। कल जब वो घर पहुंची तो अच्छी खासी घबराई हुई थी, लेकिन सुबह तक ये वाक़या उसके जहन से महव हो चुका था। अब वापसी पर भी उसके जहन में ये शायबा ना था कि वो बदमाश वहाँ मौजूद होगा, लेकिन उसे एक बार फिर अपने सामने देखकर उसके औसान ख़ता हो गए थे। वो कोई डरपोक और सहमी हुई लड़की नहीं थी। सालहा साल से अपनी बेवा माँ के साथ उस छोटे से मोहल्ले में ज़िंदगी गुजार रही थी। कॉलेज लाइफ से ही मुशक्क़त उसकी ज़िंदगी का हिस्सा थी।
उसे राह चलते मर्दों के रवैये देखकर खौफ नहीं आता था, क्योंकि वो खुद मोहतात रहती थी। लेकिन आज से पहले उसका सामना ऐसी सूरत हाल से नहीं हुआ था। सर पे टिका दुपट्टा दुरुस्त करते उसने अपनी फ़ाइल को दोनों बाजुओं में थाम कर सीने से लगा लिया और फिर उस पर तवज्जो दिए बगैर एतमाद से चलती वो उस दुकान के आगे से गुजरी। सिगरेट को अपनी दो उंगलियों में मसलते उस लफंगे की निगाहों ने गर्दन घुमाकर उसका ताक़ुब किया था। गली का मोड़ मुड़कर वो उसकी निगाहों से ओझल हो गई थी। उसका सेल फोन मुसलसल बज रहा था। वो जानता था कॉल कौन कर रहा है, लेकिन वो बात करने के मूड में नहीं था, इसलिए सुनकर भी अनसुनी किए जा रहा था। मगर शायद दूसरी तरफ भी तहम्मुल अपने उरूज पे था, जो कॉल करने से बाज नहीं आए थे। अस्सलाम वालेकुम लाला। तंग आकर उसने कॉल अटेंड कर ही ली थी। जीते रहो जीते रहो, पर ये तो बताओ हमारी कॉल क्यों अटेंड नहीं कर रहे? समी ने अपने हंसमुख अंदाज में सवाल किया था। कमरे में नहीं था लाला, फ़ोन भूल गया था। झूठ बोलते आवाज़ खुद ब खुद धीमी हो गई थी। तुम शहर जाकर ऐसे लापरवाह तो कभी नहीं हुए थे जैसे इस बार महसूस हो रहे हो। उसके लहजे में तशवीश थी। फ़ाइज़ का बुझा बुझा अंदाज वो दूर बैठे महसूस कर रहा था। क्लासेस शुरू हो चुकी हैं तो मसरूफियत बढ़ गई है, इसीलिए आपको शिकायत हुई। उसने अपने तई वजाहत दी। बड़ा अजनबी सा लहजा था। समी का माथा ठनका था। मैं शिकायत तो नहीं कर रहा शहजादे, तुम्हारी कमी तो हम सबको हर पल महसूस होती है। बस यूं समझो सभी मिस कर रहे थे तुम्हें, ख़ास तौर पर बाबा साईं। उसकी अजनबियत को नज़रअंदाज करते समी ने वालेहानापन से जवाब दिया। मैं कोशिश करूँगा आज आज कल में बाबा साईं से राब्ता करने की। उसे खुद भी एहसास था वो उसकी वजह से परेशान होंगे। तुम खुश नहीं हो फ़ाइज़? समी के इस अचानक सवाल ने उसे चौंकाया था, पर उसका लहजा और अंदाज़ वाज़े था तो ये जाहिर सी बात थी कि किसी न किसी को तो महसूस होना ही था। इस बात से क्या फ़र्क पड़ता है लाला? बेइख्तियार उसके मुंह से निकला था। समी तो जैसे हैरान और परेशान रह गया। सिर्फ लहजा ही नहीं, ताल्लुक़ में भी अजनबियत नज़र आई थी।
कुछ दोस्त आ गए हैं लाला, अभी फ़ोन रखता हूँ, बाद में कॉल करूँगा। इससे पहले कि वो कोई और सवाल करता, फाइज ने यकदम कॉल डिस्कनेक्ट कर दी। वो फ़ोन थामे दम बखुद बैठा रह गया। बिस्तर पे बच्चे को सुलाती शाजिया का सारा ध्यान उन दोनों की गुफ्तगू पर ही तो था। अब जो समी के चेहरे पर तफक्कुर की लकीरें थीं, वो उसे एक नई कहानी सुना रही थी। यूं अचानक खामोशी से इससे पहले तो कभी कॉल बंद नहीं हुई थी। क्या कह रहा था फाइज? बिलाखिर पूछ ही लिया था। हम्म कुछ नहीं। अपनी ही सोचों के हिसार में खोया समी उसके सवाल पर चौंका था। लगता है आपकी बहन से रिश्ता जोड़कर खुश नहीं है आपका लाडला। शाजिया ने दूर की कौड़ी फेंकी थी जो लगी तो ठीक निशाने पर थी, लेकिन समी के माथे पर वाज़े बल नमूदार हुए थे। तुमसे किसने कहा? वो अपनी आदत के खिलाफ खासे तेज लहजे में बोला था। अंधी नहीं हूं मैं, साफ दिखाई दे रहे हैं उसके तेवर। अब मैंने तो ये सोचा था चलो घर का लड़का है, बाबा साईं के कितने एहसान हैं, रमला को खुश रखेगा, पर यहाँ तो अभी से आंखें माथे पर रख ली हैं। शुमाइला ने सच बताकर उस वक्त अपने ही पाँव पर कुल्हाड़ी मारी थी। समी पहले ही फाइज के रवैये से शदीद डिस्टर्ब था, उसकी बात सुनकर मुस्तरब हुआ था। तुमने? ओ माय गॉड, यानी ये सब तुमने बाबा साईं के कान में डाला और मैं तो समझ रहा था ये उनकी अपनी ख्वाहिश है। असल बात तो उसे अब मालूम हुई थी। हाँ तो क्या गलत किया, रमला भी तो यही चाहती थी। उसने मज़े से रमला को भी दरमियान में घसीट लिया था, जिसे इस नहज तक लाने वाली भी वो खुद ही थी। अब तो मुझे लग रहा है उसे भी ये पट्टी पढ़ाने वाली तुम ही हो, उसका जहन तो बचकाना है। रमला का नाम सुनकर तो समी को मजीद गुस्सा आ गया था। लो भला, बहन अपनी काबू में नहीं और गुस्सा मुझ पर ऐसे उतार रहे हैं जैसे मेरी ही गलती हो। सेरे लब बड़बड़ाते उसने पहलू बदला। समी पेचो ताप खाता कमरे से निकल गया। लड़ाई झगड़ा और बहस मुबाहिसा उसकी फितरत का हिस्सा नहीं था। तो तुम्हें क्या ज़रूरत थी अपने सुसर के कान में फूंक मारने की? अपना घर दिखाई नहीं दे रहा था। अगले दिन शाजिया ने दो की सौ बनाकर सारी बात माँ के गोश गुजार कर दी थी। मकसद तो उसका उनकी हमदर्दी हासिल करना था, लेकिन उधर तो फजीलत के दिल पर चोट पड़ी थी। सामने बैठे ताबिश ने भी माँ की तरफ शिकवा किना निगाहों से देखा था।
आप भी बड़ी भोली हो अम्मा, मैं तो हवेली से उस फाइज का पत्ता कटवाना चाह रही थी, खामखा का हिस्सेदार बन रहा है। सौ फीसद यकीन था मुझे कि साफ इनकार कर देगा। भला उस पगली सी लड़की में ऐसा क्या है जो उस शहरी बाबू का दिल मोह ले। अपना दामन बचाने की खातिर शुमाइला ने सच उगल दिया था। उन्हें बेटी की सोच पर हैरत हुई थी, बस पहलू बदल कर रह गईं, लेकिन ताबिश खुद पर काबू नहीं रख पाया था। खैर अब ऐसी बात तो मत करें आपा, किस बात की कमी है रमला में? उसने साफ सरीहन रमला की हिमायत की थी। सच तो ये है कि वो उसे शुरू से पसंद करता था और माँ को भी मना चुका था। वैसे भी फजीलत को भला क्या एतराज़ होना था। एक तो दोहरी रिश्तेदारी, उस पे ऊंचा ख़ानदान, बहू कौन सा खाली हाथ आती, साथ में बड़ी जागीर भी तो जहेज़ में आती। वो बेटे की खुशी पे झटपट मान गई थी, लेकिन हवेली से रमला और फाइज की बात पक्की होने की खबर निकली तो ताबिश और फजीलत की उम्मीदों पर पानी पड़ गया। आए हाय, इन्हें बड़ी हिमायतें सूझ रही हैं। अम्मा वैसे मामला क्या है, ज़रा मुझे भी तो पता चले। शुमाइला का मुंह हैरत से खुला रह गया। भाई के बदले हुए अंदाज को महसूस करते उसने फ़ौरन चोट की थी। तुम्हें बताने से फ़ायदा, तुमने तो कर ली अपनी मनमानी, हम तो मंगनी के लड्डू बबूल की तरह हलक से उतारे बैठे हैं। ताबिश का बड़ा दिल था रमला से ब्याह पर। फजीलत ने धीमे लहजे में शिकवा करते बेटी को भी उस राज में शरीक किया था, पर उसे तो जैसे पतंगे ही लग गए थे। हद करती हैं आप भी, सालों से उस नक चिड़ी को नंद बनाकर सर पे बिठा रखा है, अब भाभी बनाकर कलेजा जलाऊं? ये तो अभी से मेरी जबान पकड़ रहा है, कल को घर ले आता तो मेरा इस घर में दाखिला भी बंद कर देता। शुमाइला की बातों पर पैर पटकता ताबिश कमरे से बाहर चला गया तो वो बस देखती ही रह गई। खैर अब इस बात से क्या हासिल, जो होना था हो गया। फजीलत ने बात संभालते तसल्ली दी और पास पड़ा पानदान खोलकर अपने लिए पान बनाने लगी। वो किचन में चाय बना रही थी जब सबीन सीधी उनके पास जा पहुंची और सारी बात मां के गोश गुजार की। मशवरा तो अच्छा दिया है सारा ने। मां ने भी वही दोहराया था जो सारा ने कहा था। ओ रियली, आपको ये अहमकाना तजवीज़ एक अच्छा मशवरा मालूम हो रही है।
वो कुछ जुज़बुज़ हुई और हस्ब आदत उनसे भी बहस का आगाज़ कर बैठी। सबीन उस वक्त से मुस्तकिल उसी मसले पर सोच रही थी। गम ये था दो अलग अलग जगहों से दो अलग अलग जवाब आ रहे थे। दिल मान रहा था पर दिमाग नहीं। वो दिमाग की सुनने वालों में से थी, जबकि दिल कहता था सारा की बात में दम है बॉस। इससे आसान और देर पा हल हो भी क्या सकता है। मेरा ख्याल है कोई मुज़ायका भी नहीं। किचन कैबिनेट बंद करते उन्होंने कंधे उचकाए और एक नज़र सबीन के उलझे हुए चेहरे को देखा। वो गहरी सोच में डूबी काउंटर टॉप से कमर टिकाए अपने नाखून चबा रही थी। उनकी बात पर पलटी और तुनक कर बोली, मम्मी, हम ये घर किराए पर नहीं दे सकते। चाय दो मगों में उंडेल कर उन्होंने अपना मग उठाया और दूसरा सबीन की तरफ खसकाया। कोई ख़ास वजह? उन्होंने अबरू सवालिया अंदाज में उठाए। वो दोनों अब अपने अपने चाय के मग लिए लाउंज में आ गई थी। तो आपके नज़दीक ये वजह निहायत आम है कि ये घर हमारी मलकियत नहीं। सबीन ने चिढ़ कर उन हक़ाइक़ की तरफ ध्यान दिलाया जिन्हें वो सरासर नज़रअंदाज कर रही थी और वो नहीं जानती थी कि वो ऐसा जानबूझ कर कर रही हैं या बेध्यानी में इतना बड़ा सच फरामोश कर बैठी हैं। तुम भूल रही हो मेरी जान, ये घर तुम्हारी ही मलकियत है। सोफे पर बैठते उन्होंने अपना गर्मा गर्म चाय का मग सामने धरी मेज़ पर रखा। आधा। सबीन सोफे पर गिरने के से अंदाज में उनके पास जा बैठी। मूड सख्त ऑफ था। ये भी उसके एहतजाज का एक अंदाज हुआ करता था कि जब मूड ख़राब हो और कोई उसकी बात को समझने की कोशिश नहीं करता तो वो यूं ही अपना गुस्सा दिखाती थी। आधा ही सही है तो तुम्हारा। चाय का मग लबों से लगाते वो निहायत तहम्मुल से बोली। उसके बरक्स उनका चेहरा और लहजा दोनों पुरसुकून थे। मेरा। इस्तेहज़ाइया अंदाज में हंसते उसने उंगली से अपनी सिमत इशारा किया। उन्होंने सरस बात में हिलाते एतराफ़ किया, पर सबीन यकदम हत्थे से उखड़ गई। जी बिल्कुल, ये महल जैसा घर आधा मेरी मलकियत है, लेकिन मेरे किसी काम का नहीं, क्योंकि मैं सिर्फ यहाँ रह सकती हूँ, इसे बेच नहीं सकती।
तंजिया अंदाज में कहते उसने उन्हें वो शर्त याद दिलाई जिसको जानने के बाद ही सबीन का इस घर से और दूसरे मानों में ज़िंदगी से दिल उचाट हुआ था। इससे पहले उसकी ज़िंदगी में मसाइब तो थे, लेकिन हौसले की कमी न थी, क्योंकि वो उनसे लड़ रही थी। यूं तो होश संभालते ही उसने रिश्तों की बेहिसी देखी थी, मगर अपने पापा के होते उसने कभी उन रिश्तों से कोई तवक्का नहीं लगाई थी। लेकिन अब जो रूप उसके सामने आया था, उसने सबीन को अंदर बाहर से बदल कर रख दिया था। ये भी गनीमत है। वो माँ का चेहरा देख के रह गई। पता नहीं ये सब उसे क्यों नहीं आता था। ये आप कह रही हैं मम्मी, आप तो सब कुछ जानती हैं, फिर भी। वो शिकवा किए बिना ना रह सकी। कुछ भी है सबीन, अपनी छत होना बहुत बड़ी बात है। ये घर ना होता तो किरायों में धक्के खाने पड़ते और हर माह लंबी चौड़ी रकम की टेंशन अलग लगी रहती। वो जहां दीदा खातून होने के साथ साथ एक जवान बेटी की माँ भी थी। जानती थी उन पर इस घर की सूरत ही सही कितनी मेहरबानी बरती गई है। हालांकि अमल तो ऐसा हरगिज़ ना था, पर शायद कुदरत को इस उम्र में उनका बेटी के साथ दर दर भटकना मंजूर ना था, इसीलिए तो सर पे ये छत तोहफे में मिल गई। वाओ, यानी आपको भी लगता है ये सब हम पर कुदरत का इनाम है। अपनी फैयाजी दिखाकर हम पर ताउम्र चट्टान से वज़नी एहसान का बोझ डाल दिया गया है। उसके जले हुए अंदाज पर उन्होंने सबीन का कंधा सहलाते उसे कूल डाउन करना चाहा, पर वो यकदम सोफे से उठ खड़ी हुई और हाथ के इशारे से उनकी तवज्जो वहां दिलानी चाहिए जिससे वो खुद भी गाफिल न थी। ज़रा सर उठाकर देखें इन छतों को, सीलन ज़दा हो रही हैं और ये दीवारें चेक करें। उन्होंने अपना माथा थाम लिया पर वो बाज नहीं आई। वो बाहर लॉन नुमा जंगल का हाल देखा है आपने? यकीनन गीदड़ बसेरा कर लेंगे वहां चंद महीनों में। उनका हाथ थामे उसने वहीं से खिड़की की तरफ इशारा करते उनकी तवज्जो बाहर के मंजर की तरफ दिलाई। जगह जगह से जली हुई घास, बेतरतीब पौधे और उनके बीच उगी बेशुमार जंगली जड़ी बूटियां जो अब उस जगह के हुस्न को मांद कर रही थीं। ऐसा लगता था सालों से कभी उस क़तअ अराज़ी की तरफ किसी ने तवज्जो ही नहीं दी। लाउंज की दीवार पर चढ़ी बेलें सालहा साल से कांट छांट से महरूम थी और उनकी नमी की बदौलत लाउंज की अंदरूनी दीवार बुरी तरह ख़राब और सीलन ज़दा हो चुकी थी।
शुरू शुरू में वो दोनों मियाँ बीवी लॉन में पौधों की कांट छांट कर लिया करते थे। फिर ज़िंदगी के झमेलों में ये सिलसिला भी कम होता गया और आहिस्ता आहिस्ता लॉन की हालत इतनी बदल गई कि उसे अब किसी बाकायदा माली की ज़रूरत थी, वो भी मुस्तकिल बुनियादों पर। रही सही कसर उसके बाबा की बीमारी ने पूरी कर दी। जब सबीन की मुलाजमत ही वो वाहिद आसरा थी जिससे घर का दाल दलिया चल रहा था। उस पे दवाइयों और डॉक्टरों के कमर तोड़ अखराजात तो बस उस जगह को उसके हाल पर ही छोड़ दिया गया था। ये घर बाईस साल से मरम्मत नहीं हुआ मम्मी, बाईस साल से। कभी इन दीवारों को रोगन नहीं कराया गया, क्योंकि हम अफोर्ड नहीं कर सकते थे। और आज भी कम अज़ कम मेरी सैलरी में से ये सब कुछ नहीं हो सकेगा। इस दो कनाल के घर की मरम्मत करवाना इतना आसान नहीं था। रोज़मर्रा की छोटी मोटी तोड़ फोड़ भी कई हज़ार ले जाती थी, जबकि उन्हीं चंद हज़ार में वो दोनों अपनी गुजर बसर करती थी। किसी बड़े काम को खोलना एक पेंडोरा बॉक्स खोलने जैसा था, जिसमें लाखों लग जाते। यही सोचकर कभी इन सब चीज़ों पर ध्यान न दिया और बस सब्र शुक्र से वक्त गुजरता रहा कि उनकी ज़रूरत भी तो महदूद ही थी। लाउंज और एक दो बेडरूम उनके इस्तेमाल में थे, बाकी का सारा घर बंद ही पड़ा था। सिवाय सारा के मेहमान उनके घर आते नहीं थे कि वो दोनों ही बहुत ज़्यादा सोशल न थीं। रिश्तेदार मिलते नहीं थे, तो जो जगह उन्होंने इस्तेमाल के लिए रखी हुई थी उन्हें वही बहुत थी। मैं समझ सकती हूँ बेटा, लेकिन उसमें उन लोगों का क्या कसूर? उन्होंने समझाना चाहा। सारा कसूर उन्हीं का है। ये जो अजियत भरे दिन काटे हैं ना हमने ज़िंदगी में, और आज भी गुर्बत की लकीर से नीचे मर मर कर ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो ये सब उन्हीं का कसूर है। तलखी से कहते उसकी आवाज़ भर्रा गई थी। क्या चला जाता उस रईस ज़ादे का जो अगर वो इस घर को बेचने की सलाह मान लेता। ऐसी ना जाने कितनी जायदादें हैं उनकी। मेरे पास तो बस यही एक टूटा फूटा आसरा था, लेकिन नहीं, साफ इनकार कर दिया मनहूस ने। आंखों में उतरती नमी को बेदर्दी से रगड़ते उसने जिच होकर कहा, अब उस लकीर को क्या पीटना, जो हो नहीं सकता उस पे वावेला मचाने और जलने कुढ़ने से क्या हासिल। वो ठीक कहती थी। इंसान बहुत कुछ सोचता है, बहुत कुछ करना चाहता है, कुछ उसके इख्तियार में होता है और कुछ किस्मत में। इसलिए जो अल्लाह की मर्ज़ी से मिल जाए उस पर शुक्र अदा करना चाहिए, जो ना मिले उस पर सब्र करते हुए बेहतर की दुआ करना चाहिए। एक वक्त आता है जब सारे रास्ते खुद आसान होने लगते हैं।
यही तो रोना है कि सब ला हासिल है। घटिया इंसान, कहता है घर नहीं बिकेगा, ना आधा ना पूरा। ज़रा सोचें मम्मी, इस शहर में इस गई गुजरी हालत में होने के बावजूद ये प्रॉपर्टी करोड़ों की है। हमें आधे पैसे मिल जाएं तो हम अपने हिसाब से एक छोटा सा घर खरीद लेते। मेरी अधूरी तालीम मुकम्मल हो जाती और टूटे हुए लहजे में कहते उसे वो वक्त याद आया जब सबीन ने अपनी अना, अपनी खुददारी पे कदगन लगाते खुद उस रईसज़ादे को कॉल की और तो और उसे अपनी परेशानी का अहवाल भी मुख्तसर अंदाज में सुनाते इस बात के लिए कायल करना चाहा कि वो इस घर को बेचना चाहती है। वो अगर घर बेचना ना चाहे तो उसके हिस्से की कीमत सबीन को अदा कर दे, मगर उसने दोनों ही सूरतों को मानने से बड़ी रुखाई से इनकार कर दिया था। सबीन उस वक्त को कभी फरामोश नहीं कर सकती थी। अपनी तालीम छोड़कर उसने मुलाजमत शुरू की थी और उसकी शदीद ख्वाहिश थी कि वो आगे पढ़े। ऐसा हो जाता तो उसके लिए बहुत से मरहले बेहद आसान हो जाते, मगर कहकर बात भी गंवाई और अना पर चोट भी पड़ी। अब इन हालात में तो उसे इस घर से कोई उम्मीद बाकी न रही थी जिस पर उसका इतना भी हक नहीं था कि उसे अपनी परेशानी में इस्तेमाल कर पाती। माँ की ज़ोर ज़बरदस्ती ना होती तो वो उस वक्त ये घर छोड़ देने को ही तैयार हो गई थी। उसे सड़क पर रहना मंजूर था, मगर उस अमीर ज़ादे की खैरात नहीं चाहिए थी। मगर जज्बात को अकल ने काबू कर ही लिया था। और तुम्हारी किसी अच्छी जगह शादी भी। हर माँ की तरह अपनी जवान बेटी के लिए उनके भी ख्वाब और ख्वाहिशात थी, जिसका बरमला इजहार उन्होंने कर दिया था। मुझसे ये बात दोबारा मत कीजिएगा, सबीन माथे पर बल डाले बोली। अच्छा नहीं करती, लेकिन वो किराएदार वाली बात कर लें। उन्होंने फौरन से बात मान ली। बहस में वो उस लड़की से कहाँ जीत सकती थीं, इसलिए बेहतर मौजू पर लौट आईं। उसने एक गहरी सांस ली। सिंगल फैमिली के रहने की जगह है यहाँ, कोई दूसरी फैमिली कैसे मैनेज करेगी? एक नई कंफ्यूजन। इसका मतलब वो हर पहलू पर सोचते हुए किराएदार रखने का फैसला तकरीबन कर चुकी थी। गेस्ट रूम वाले दो कमरे किसी बैचलर को दिए जा सकते हैं, कोई स्टूडेंट वगैरह हो या फिर मुलाजमत पेशा। फैमिली वाला जंजाल भी नहीं होगा और ऐसे लोगों की डिमांड्स भी ज़्यादा नहीं होती।
घर गो बहुत बड़ा था पर घर सिंगल स्टोरी था और मुकम्मल तामीर इस अंदाज में हुई थी कि एक ही फैमिली रह सकती थी। कुल पांच बेडरूम थे, जिनमें से बस दो ही उनके इस्तेमाल में थे। घर में दाखिल होते ही दाईं तरफ बने गेस्ट रूम और उससे मुल्हिका एक कमरा मेहमान की प्राइवेसी को मद्देनज़र रखकर बनाया गया था, जो इतने सालों में कभी इस्तेमाल हुआ था ना खोला गया था। तो रह सहकर बस वही एक ऑप्शन बचती थी। सर हिलाते उसने उनसे इत्तेफाक किया था। फिर मैं अखबार में ऐड दे दूं? सच शुक्र के वो मान गई थी। बिस्मिल्लाह करो, बाकी अल्लाह आसानी करेगा इंशाअल्लाह। उसके सर पर शफ़क़त से हाथ फेरते उन्होंने असबात में सर हिलाया। यार सबीन, कोई भी फैसला करने से पहले तो मुझसे मिल लो, अगर मुनासिब ना लगे तो फिर अखबार में इश्तेहार दे देना। क्यों आंटी, मैं गलत तो नहीं कह रही हूँ ना? सारा ने उसके बनाए कबाबों पर हाथ साफ करते तफसीलन कहा। मुझे तो खैर इसमें कोई मुज़ायका नहीं लगता, फिर जब तुम्हारा भाई ये गारंटी दे रहा है तो यकीनन शरीफ इंसान ही होगा। सबीन ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था पर उससे पहले ही उन्होंने बात शुरू कर दी। उसका मुंह बस खुला का खुला ही रह गया। शराफत की गारंटी, किराए की वक्त पर अदायगी की गारंटी, एडवांस की गारंटी, निकाह नामे के अलावा जिस कॉन्ट्रैक्ट पर भी चाहें दस्तखत करवा लीजिएगा। सबीन को कनखियों से देखते सारा हस्बे आदत उसे छेड़ने से बाज नहीं आई थी। शुरू हो गई बस झक मारने, सबीन बेसाख्ता बोली। और ये इधर रखो वापस, दो खा चुकी हो। उसके हाथ से तीसरा कबाब खींच कर प्लेट में पटकते उसने बदला चुकाया था। क्या बदतमीजी है सबीन, खाने दो उसे। मम्मी के घूरने पे वो बस लब भींचे खामोश रही। उन्होंने खुद ही कबाब उठाकर सारा की प्लेट में रखा, जिसे उसने बाकायदा सबीन को दिखा दिखा और जता जता कर खाना शुरू कर दिया था। मुझे तो इस बंदी पर यकीन नहीं कुजा इसकी गारंटियों पर होगा। यकीनन उसने इसे चार कबाब खिला कर भेजा होगा। सबीन जल कर बोली। कबाबों की रेड़ी नहीं लगाता मोहतरमा, जागीरदार है, इस शहर में काम की गर्ज से रहना चाहता है। वो तो भाई ने ही उसे कन्विंस किया कि यहाँ वहाँ लंबे चौड़े किराए भरेगा तो तुम लोगों का ही फ़ायदा हो जाए, पर मुझे तो लगता है आंटी हमारी नेकी बर्बाद होने लगी है। सारा सांस लिए बगैर शुरू हो गई थी।
सबीन ने उससे अखबार में किराएदार के लिए इश्तेहार देने की बात की थी, लेकिन उसने रोक दिया और फिर ऑफिस से वापसी पर उसके साथ ही घर चली आई। सबीन के बजाय उसने उसकी मम्मी से तफसीलन बात की थी। बहरहाल उन्हें सारा की तजवीज़ पसंद आई थी और उन्होंने उसे ओके कर दिया था। सबीन भी माँ के फैसले पर खामोश हो गई थी। तैयबा ने जैसे ही दरवाज़ा खोला वो तेज़ी से अंदर दाखिल हुई और बेतहाशा दरवाज़ा बंद करके चटखनी चढ़ा दी। क्या बात है फातिमा, ये चेहरे पर हवाइयाँ क्यों उड़ी हैं? अम्मी, वो वो जो लफंगा चौक पे रोज़ाना खड़ा होता था ना। फूली हुई सांसों के साथ उससे बात करना दुश्वार हो रहा था। यूं लग रहा था जैसे वो चल कर नहीं बल्कि भागती दौड़ती घर तक पहुंची है। हाँ हाँ, क्या हुआ? उसने कोई बदतमीजी तो नहीं की? तब तैयबा का दिल दहल कर रह गया था। बेइख्तियार उसने अपना हाथ सीने पर रखा। बेटी की उड़ी हुई रंगत और ऐसी परेशान सूरत तो उसने पहले कभी नहीं देखी थी। नहीं, बदतमीजी तो कोई नहीं की, पर आप तो जानती हैं वो किस अंदाज से देखता है। बड़ी ढिठाई होती है उसके चेहरे पर और आंखों की बेबाकी से तो खौफ आता है। आज जब गली में मुड़ी तो वो भी पीछे पीछे आ गया। मेरी तो जान ही निकल गई थी। शुक्र है पड़ोस के बच्चे गली में खेल रहे थे, शायद उन्हीं की वजह से आगे नहीं बढ़ा। क्या अचानक उफ्ताद थी कि उस दिन के बाद से वो मुस्तकिल उसी जगह फातिमा का इंतज़ार करता था। उसके लिए जैसे शाम ढले घर वापस लौटना मुसीबत बन गया था। आज जो हद उसने पार की थी उसके बाद तो फातिमा का खौफ भी बजा था। वो भले बहुत बहादुर और पुरएतमाद लड़की थी, लेकिन किसी गुंडे मवाली के रास्ता रोकने से होने वाली जिल्लत भला कौन इज्जतदार लड़की बर्दाश्त कर सकती है। कैसी बेवक्त की परेशानी पड़ गई है। खैर, अल्लाह मालिक है, तुम परेशान ना हो, कल से मैं खुद बस स्टॉप पर आ जाया करूंगी तुम्हें लेने। मैं साथ हुआ करूंगी तो आइंदा खुद ही दफान हो जाएगा मरदूद। तैयबा ने उसे तसल्ली देते हतमी फैसला सुनाया था। वो पुरसुकून हो गई थी। काफ़ी पुरानी तामीर लग रही है इस घर की। अदन ने कमरे का जायज़ा लेते तबसरा किया। घर के उस हिस्से की साफ सफाई भी एक मरहला थी जो उसने मम्मी के साथ मिलकर की थी, क्योंकि ये साइड बहुत वक्त से बंद थी। धूल मिट्टी एक तरफ, इमारत की शिकस्तगी उनकी साफ सफाई से तो छुपने वाली नहीं थी। सबीन ने मुड़ कर देखा। वो धीमा सा मुस्कुराया, पर सबीन के तासुरात ज़रूरत से ज़्यादा संजीदा थे।
शायद कबल मसीह। ये मजाक था या तंज, अदन समझने से कासिर था। वैसे तंज था किस पे और मजाक लग क्यों नहीं रहा था। इतने पैसों में इस घर की तामीर नौ के मुतालिक सोचिएगा भी मत। यहाँ जो है जैसा है कबूल करना पड़ेगा। वो तंबीही अंदाज में कहती कमरे से बाहर निकल गई। अदन भी पीछे पीछे चला आया था, जहाँ लाउंज में अब उसकी वालदा भी मौजूद थी। उसे देखकर वो खैर मकदमी अंदाज में मुस्कुराई। अदन ने भी जवाब में मुस्कुराते हुए उन्हें सलाम किया था, जिसका जवाब खासी शफकत से दिया गया था। सबीन के सामने वाले सोफे की नशिस्त संभालते वो अब उसकी तरफ मुतवज्जा हो गया था, जो अपनी वालदा की निस्बत बेहद संजीदा नज़र आ रही थी। पढ़ते हैं? निगाहें उसके चेहरे पर गाड़े सवाल किया गया था और उस पल उसे अपना आप एक ऐसा मुज्तबा फ़र्द महसूस हुआ था जिसको सामने बिठाकर पुलिस इंक्वायरी करती है। पढ़ चुका। माथे पे बल डाले उन चुभती निगाहों से वो कुछ नर्वस हुआ, पर खुद पर काबू पाते नजरें झुकाए मुख्तसर बोला, कितना पढ़ा है? इस बार उसने मुंह उठाकर देखा। ये सब सवालात किराया नामा में लिखे हैं आपने? आंखों में हैरत लिए उसने पूछा। हाँ नहीं, सबीन कुछ गड़बड़ाई। मेरा मतलब है इस शहर में आमद का मकसद। फिर अपने गुलाबी होठों पर ज़बान फिरते उसने बड़े एतमाद से कहा। अदन ने समझने वाले अंदाज में सर हिलाया। कारोबार के सिलसिले में। खंकारते हुए अपना गला साफ किया और निहायत इत्मीनान से बोला, वैसे मैंने एमबीए किया है। उसने मज़ीद तफसील बताई। यहाँ इस शहर में कोई वाकफियत, मेरा मतलब कोई गारंटी देने वाला हो? हालांकि इस सवाल के पूछने की कोई तुक नहीं थी। सारा ने ही तो मना किया था अखबार में इश्तेहार देने से और बताया था कि उसके भाई का कोई मिलने वाला इस शहर के किसी अच्छे इलाके में किराए पर जगह देख रहा है, तो बजाय किसी अजनबी को रखने के उसी को रख लो। पर सबीन के अंदर सिर्फ एक विटामिन की शदीद कमी थी, विटामिन भरोसा। गारंटी तो सारा की तरफ से मौजूद थी, फिर भी मोहतरमा उसकी ज़बानी तस्दीक चाहती थी, क्या पता कोई तजाद निकल आए।
आपकी कोलीग सारा के भाई जानते हैं मुझे, वो मोहतात सा बोला। सबीन अभी कुछ मज़ीद इंक्वायरी के मूड में थी, पर साथ बैठी अपनी अम्मी के हाथ का दबाव अपने हाथ पर महसूस करते उसने एक नज़र उन पर डाली जिनकी आंखों में इल्तिजा थी कि बस अब और नहीं। आखिर को इतना मौजू किराएदार इतनी जल्दी उन्हें किस तरह मिल सकता था जो मुंह मांगा किराया देने पर बखुशी राज़ी हो गया था। सिक्योरिटी दे सकोगे? उसने पलट कर पूछा। जितनी आप चाहें। बेफिक्री से कंधे उचकाते दिए गए जवाब पर सबीन को आग ही लग गई थी। ऐसा कोई रईस ज़्यादा है तो अपना महल क्यों नहीं खरीद लेता? बिजली पानी का बिल आधा देना होगा, वो दो टोक लहजे में बोली। आधा क्यों? अदन की हैरानी उरूज पर थी। मीटर अलग नहीं, इसलिए पहले बता रही हूँ, बाद में कोई बहस या लड़ाई नहीं होनी चाहिए। उसने हाथ उठाए बहस ख़त्म की। अदन बस निचला लब भींचे खामोश हो गया। चंद लम्हे सकूत के गुजरे जिसे उसकी माँ की नर्म आवाज़ ने तोड़ा था। अपनी तरफ से तनाव को कम करते अपने नए किराएदार को वेलकम करने की छोटी सी कोशिश करते उन्होंने खुशदिली से कहा, बेटा सुबह का नाश्ता आप हमारे साथ करना। सबीन ने चौंक कर माँ की सिमत देखा जो उसे कसदन नज़रअंदाज कर रही थी। शुक्रिया आंटी। अदन पहली बार मुस्कुराया था। यकुम में एक हफ्ता बाकी है, मगर आप चाहें तो कल परसों भी शिफ्ट हो सकते हैं, अक्खड़ लहजे में कहते उसने गुफ्तगू का इख्तिताम किया था। इससे पहले कि मम्मी की दरिया दिली उसे महंगी पड़ने लगे, इस सीन को यहीं ड्रॉप हो जाना चाहिए था। शुक्रिया, मैं परसों तक अपना सामान ले आऊँगा। अदन भी जाने के लिए उठ खड़ा हुआ। चाबी उसकी सिमत उछालते वो तुन फुन करती कमरे से निकल गई थी। अदन बस देखता ही रह गया। उसे एहसास हो रहा था कि सबीन के मुताल्लिक़ उसने जितना सुना था कम था और ये किराएदारी यकीनन उसे बहुत महंगी पड़ने वाली थी।